ये सरकार ऐसी है जिसने नौकरियां दी नहीं, नौकरियां छीन ली हैं। और नौकरियां न देने के पीछे एक बहुत बड़ी वजह है कि आरक्षण न देना पड़े। इसलिए कभी लेटरल एंट्री तो कभी NFS तो कभी पेपर लीक तो कभी परीक्षा ही न होना। ये बातें अखिलेश यादव ने संसद में खड़े होकर अपने पहले अभिभाषण में बोली।
क्या इस सरकार ने नौजवानों को नौकरी नहीं दी है, नौकरी और रोजगार उनसे छीने हैं। जो कुछ पद निकलते भी हैं तो उन पर लेटरल एंट्री के नाम से पिछले दरवाजे से कुछ खास संगी साथियों को रख लिया जाता है। आरक्षण का हक नॉट फाउंड सुटेबल के नाम पर हड़पा जा रहा है। और अध्यक्ष महोदय, आरक्षण के साथ इतनी खिलवाड़ किसी सरकार ने नहीं की होगी जितनी खिलवाड़ इस सरकार ने की है। सरकारी नौकरियां नहीं दी जा रही हैं और सरकारी नौकरियां इसलिए नहीं दी जा रही हैं क्योंकि उन्हें आरक्षण देना पड़ेगा।
समाजवादी पार्टी के ही एक दूसरे वरिष्ठ नेता लालजी वर्मा ने भी NFS के मसले को संसद में उठाया और सामाजिक न्याय की लड़ाई का इतिहास बताते हुए ओबीसी दलित वर्ग के अभ्यर्थियों के साथ होने वाले भेदभाव और साजिश के तहत NFS कर देने के सवाल को संसद में खड़े होकर पूछा।
बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के अथक प्रयासों से अनुसूचित जात अनुसूचित जनजात को आरक्षण मिला। बड़े संघर्षों के बाद मंडल आयोग के माध्यम से पिछड़ी जाति के लोगों को हिस्सेदारी मिली सरकारी नौकरियों में। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने विभिन्न वर्गों के आरक्षण का लाभ न मिलने पावे, इसलिए निजीकरण करने का काम किया और जो नौकरियां बची भी हैं उस आरक्षण पर नॉट फाउंड सुटेबल की गारंटी देने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया।
आजाद समाज पार्टी से नगीना के सांसद चंद्रशेखर ने भी लेटरल एंट्री के साथ NFS के सवाल को संसद में पूछा।
सभापति जी, शैक्षणिक संस्थानों, विश्वविद्यालयों में, चिकित्सा संस्थानों में OBC SC ST के योग्य अभ्यर्थी को NFS करके जिस तरह निकाला जा रहा है, लेटरल एंट्री करके जिस तरह हमारे रास्ते बंद किए जा रहे हैं, ये भी हम देख रहे हैं सभापति जी।
तो ये NFS क्या है और कैसे होता है, कैसे मेरिट चेक की जाती है और मेरिट के नाम पर कैसे सामाजिक न्याय की हत्या इस देश के अकादमिक संस्थानों के भीतर और सरकारी कार्यालयों के भीतर अनवरत जारी है। इसके पीछे का पूरा खेल क्या है, आंकड़े क्या कहते हैं और NFS के पुराने इतिहास में ये पूरा विमर्श कैसे खड़ा हुआ, आज के वीडियो पर विस्तार में इस पर बात करेंगे। और आपसे गुजारिश करते हैं कि ऐसे जरूरी सवालों पर एक बार ठहर कर सोचिएगा। किसी नेता, किसी पार्टी का भक्त बनने की बजाय अपने बच्चों के भविष्य के लिए सोचिएगा, शिक्षा और रोजगार के लिए सोचिएगा। और अगर आप इस देश से मोहब्बत करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है।
आप भले ही एससी एसटी ओबीसी समुदाय से नहीं आते हो तो भी, और अगर आप एससी एसटी समुदाय से आते हैं तो यह वीडियो आपके लिए ही है, और अगर आप ओबीसी समुदाय से आते हैं तो जरा थोड़ी देर वीडियो देखने के लिए रुकिएगा और देखने के बाद सोचिएगा कि इस देश में सबसे ज्यादा हकमारी किसके साथ है और उसी समाज को क्या इस बात का अंदाजा भी है। स्वागत है आपका डॉक्टर लक्ष्मण यादव के यूट्यूब चैनल पर। NFS यानी नॉट फाउंड सुटेबल, यानी सुटेबल नहीं पाया गया। कैसे? इस देश के दलित, पिछड़ों, आदिवासियों को ही। आरक्षण इसलिए नहीं है कि एकलव्य कमजोर था, आरक्षण इसलिए है क्योंकि द्रोणाचार्य भेदभावकारी है। जी हां, मिथकों की भाषा में ही अगर आप समझना चाहें, द्रोणाचार्य जिसने एकलव्य को शिक्षा देने से इनकार कर दिया क्योंकि उसकी जाति शिक्षा पाने के काबिल नहीं थी। और यह बात कौन बताया? धर्म के ग्रंथों ने बताया। बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की एक किताब जो मैं आपको रिकमेंड करता हूं, जरूर पढ़ना चाहिए, रिडल्स ऑफ हिंदुइज्म। और इसके साथ महात्मा फूले को, कबीर को, रैदास को आप पढ़ें और जानें कि जाति के नाम पर कैसे बांट दिया गया, किसे शिक्षा मिलेगी और किसे नहीं मिलेगी। यूं ही नहीं सावित्रीबाई फूले और ज्योतिबा फूले स्कूल खोलने गए तो स्कूल खोलने का विरोध इसलिए किया गया कि वो शूद्रों और लड़कियों को शिक्षा देना चाहते थे। उनके खिलाफ पोस्टर लगाए गए, विरोध किया गया, लेकिन शिक्षा की ज्योति वो जलाकर चले गए। भारत आजाद हुआ। आजाद भारत में ख्वाब देखा गया कि अब भारत के संविधान से ये देश चलेगा। किसी भी नागरिक के साथ जाति, धर्म, भाषा या किसी भी तरह की बुनियाद पर कोई भेदभाव नहीं होगा। हम सब मिलकर एक ऐसा भारत बनाएंगे जिसमें पुरानी गलतियों को ठीक किया जाएगा, बराबरी का भारत बनेगा। लेकिन हजारों साल से जिसके साथ अन्याय हुआ, भारत आजाद हो चुका है, उनकी आबादी इस देश के 15% दलित आबादी है, शेड्यूल कास्ट जिन्हें कहते हैं, 7.5% आदिवासी हैं और ओबीसी का तो पता ही नहीं था। 1931 के जाति जनगणना के आधार पर 1980 में जाकर मंडल कमीशन ने बताया कि ओबीसी की सैंतीस सौ तिरालीस जातियों में बावन परसेंट आबादी इस देश की ओबीसी है। तो इस तरह से लगभग 85% ये आंकड़ा बैठता है। लेकिन जब ये भारत आजाद हुआ ना, तो ये लोग 85% लोग 5% भी देश चलाने में नहीं थे।
नए नए विश्वविद्यालय बनने शुरू हुए, नए अकादमिक संस्थान, स्कूल, कॉलेज बनने शुरू हुए, बहुत तरह के प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय बनने शुरू हुए, सरकारी कार्यालयों में नियुक्ति होनी शुरू हुई। तो ये तय किया गया कि शिक्षा और रोजगार में जो सरकार देगी 15% शेड्यूल कास्ट को और 7.5% शेड्यूल ट्राइब को आरक्षण दिया जाए, क्योंकि हमने हजारों साल जाति के नाम पर इनसे अमानवीय भेदभाव और गैर बराबरी की। आरक्षण लागू हुआ। भारत के संविधान में अनुच्छेद 15(4, अनुच्छेद 16(4 और अनुच्छेद 340 के तहत ये प्रावधान हुआ कि ओबीसी की गिनती होगी और उनके पिछड़ेपन को जांच परख करके उन्हें भी आरक्षण दिया जाएगा। वक्त बदला, 1980 में जाकर मंडल कमीशन आया, जो 1990 में आकर लागू होने की दिशा में आगे बढ़ा। इंदिरा साहनी जजमेंट के बाद उन्नीस सौ तिरानवे में वो लागू हो पाया और जिसके एक रिकमेंडेशन से इस देश में बावन परसेंट उस समय की आबादी जो ओबीसी की थी, उन्हें 27 परसेंट आरक्षण जाति के नाम पर दिया, क्योंकि मंडल कमीशन ने यह साबित किया कि पिछड़ापन, सामाजिक और शैक्षणिक पिछड़ापन जाति के नाम पर ही रहा। और इंदिरा साहनी जजमेंट की नौ जजेस की बेंच इसे मानने को मजबूर हुई। इसीलिए ओबीसी को भी आरक्षण जाति के नाम पर दिया गया। आरक्षण गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम नहीं था, लेकिन पिछले दिनों ईडब्ल्यूएस आरक्षण लागू करके, आरक्षण की अवधारणा पर हमला करके उसे गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम की तरह बना देने की कोशिश कर दी गई है, जिसका हम हमेशा मुखालफत करते हैं, क्योंकि आरक्षण प्रतिनिधित्व का हिस्सा है और पिछड़ेपन के आधार पर बहुत सारी योजनाएं इस देश में आर्थिक गरीबी को दूर करने के लिए दी जाती हैं और आरक्षण प्रतिनिधित्व का हिस्सा देता है। दो इसलिए 2020, 21, 22, 23, 24 के कुछ आंकड़े अब आपके सामने रखते हुए NFS के पूरे सवाल को आपसे साझा करने की कोशिश करता हूं। फिर से समझिएगा कि आरक्षण गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम नहीं, प्रतिनिधित्व और हिस्सेदारी का एक छोटा सा रास्ता है। भारत आजाद हुआ तो तय हुआ कि हम अपनी कक्षाओं में जातियां नहीं देखेंगे, हम इंटरव्यू में जातियां नहीं देखेंगे, हम पढ़ाने के समय किसी विद्यार्थी से जाति नहीं पूछेंगे, हम नौकरी देते और एडमिशन देते हुए भी जाति का ध्यान नहीं रखेंगे। मगर कुछ बातें किताबों में लिख तो दी जाती हैं क्योंकि देश में संविधान लागू है, लेकिन जहन में वो उतर ही नहीं पाती। और इसलिए उस समय जब पहली बार नब्बे के बाद इस देश के अकादमिक जगत का माहौल बदलता है, कलम और किताब इस देश के वंचित, शोषित, गरीब, पिछड़े, दलित, अल्पसंख्यक लोगों, महिलाओं तक पहुंचती है, क्योंकि वक्त लगा इस देश के संविधान को अभी भी आखिरी व्यक्ति तक पहुंचना बाकी है। लेकिन कलम और किताब जब पहुंचना शुरू हुई, उस समय तक इस देश के विश्वविद्यालयों में, कॉलेजेस में और सरकारी नौकरी देने वाले लोगों के बीच एक शब्द चलता था, आरक्षण लागू होने के बाद नॉट अवेलेबल, यानी जो पात्रता है एक नौकरी, एक एडमिशन की, उस पात्रता को हासिल करने वाले लोग इस नौकरी पाने में अवेलेबल ही नहीं है। वक्त बदला, शिक्षा घर घर पहुंचना शुरू हुई, कलम और किताब के दम पर मेहनत करके एक पीढ़ी दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों के दरवाजे पर दस्तक देने लगी। वो पात्र थी, वो अवेलेबल थी, वो योग्य थी। उसने तमाम विपरीत परिस्थितियों से लड़ते हुए उन सारी योग्यताओं और काबिलियत को हासिल किया जिसके जरिए उन्हें वो नौकरी या एडमिशन मिल जाना था। लेकिन लोग जो काबिज थे, निन्यानवे फीसदी से ज्यादा इन स्कूलों, कॉलेजों और विश्वविद्यालयों में नौकरी देने वाले जगहों में, और याद रखिएगा जहां जहां इंटरव्यू के आधार पर नौकरी दी गई उन सब जगह पर बेईमानी और भ्रष्टाचार का बोलबाला रहा, कभी आरक्षण पूरा ही नहीं हो पाया। मिसाल के तौर पर ये NFS का सवाल देखिए कि जब वो नॉट अवेलेबल अवेलेबल हो गए तो उनके लिए जातिवादी मानसिकता के वर्चस्ववादी सामंती ताकतों ने एक पदबंध इजाद किया, NFS, not found suitable, यानी अवेलेबल है वो, एलिजिबिलिटी भी उसके पास है, लेकिन वो सुटेबल नहीं है। और सुटेबल होने की परिभाषा क्या होती है, दुनिया के किसी किताब में नहीं लिखी है। वो जो लोग बोर्ड मेंबर बैठे हुए हैं, जो निन्यानवे फीसदी मौकों पर एक ही जाति और समुदाय से आते हैं, वो लोग तय कर दिए कि हमारे मुताबिक ये सुटेबल नहीं है। इसलिए NFS जैसा एक स्कैम इस देश के एससी एसटी ओबीसी को रोकने के लिए आया। सबसे पहले एक बहुचर्चित मामले से शुरू करता हूं जिसको चंद साल पहले हम जैसे तमाम दोस्तों ने मिलकर एक राष्ट्रव्यापी मुद्दा बना दिया। Appointment of assistant professor, associate professor and professors in the GB Pant Social Science Institute. Badri Narayan Tiwari नाम का एक डायरेक्टर वहां बैठा हुआ, और इस लिस्ट को गौर से देखिए, जो चयन हुआ उस चयन पर ये जो सूची आपकी स्क्रीन पर दिख रही है ये मैंने ही बनाई थी उस वक्त कि यू आर यानी अनरिजर्व कैटेगरी पर इक्यानवे एपीआई वाला स्कोर का व्यक्ति सेलेक्ट हुआ।
ईडब्ल्यूएस कैटेगरी पर इक्यासी एपीआई स्कोर का व्यक्ति सेलेक्ट हो गया, एक एपीआई यानी एकेडमिक परफॉर्मेंस इंडिकेटर, और ओबीसी के 93 नंबर एपीआई पर भी लिखा मिला not found suitable, none found suitable. NFS जिसे बोलचाल की भाषा में not found suitable कहते हैं और इसे औपचारिक ढंग से नन फाउंड सुटेबल कहते हैं, ये NFS. तो एक professor, assistant professor, associate professor दोनों में ओबीसी नन फाउंड सुटेबल यानी NFS किया गया। मामला बढ़ा, हमारे कुछ दोस्तों ने न्यायालय का रुख किया, कोर्ट गए और बद्रीनारायण तिवारी को माफी मांगनी पड़ी और ये फिर से पद आए और देश ने जाना कि NFS जैसा एक स्कैम बहुत दिनों से चल रहा है, क्योंकि इस देश में बहुत सारे लोग इसका विरोध करते रहे, लेकिन वो संख्या में इतने कम हुआ करते थे कि उनकी आवाज दूर तक नहीं पहुंच पाती थी। सोशल मीडिया आया, बहुजन वहां पहुंचे और उन्होंने लड़ करके NFS के मुद्दे को राष्ट्रव्यापी बनाया। लेकिन ये मामला रुका नहीं, कहानी आज भी हकमारी की जारी है। आंकड़े आपकी स्क्रीन पर हैं। दौलत राम कॉलेज ने कुछ विभागों के इंटरव्यू किए। पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट के इंटरव्यू में यूआर पर कैंडिडेट सेलेक्ट हुआ और पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट के ओबीसी पे not found suitable आया। हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय 2021-22 के एकेडमिक सेशन में पीएचडी के एडमिशन में, सोचिए पीएचडी के एडमिशन में। इस मसले पर आगे बात करने से पहले एक बहुत महत्वपूर्ण बात, आज तक अगर इस देश के 1000 NFS के आंकड़े जुटाएंगे तो नौ सौ निन्यानवे दशमलव नौ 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 बार NFS OBC SC ST पदों पर ही मिलेगा। अपवाद में कभी कभार यूआर पर भी NFS दिख जाएगा, और वो भी तब जब इंटरव्यू बोर्ड में बैठे लोग इस बात के लिए लड़ जाएं कि मेरा कैंडिडेट होगा कि मेरा, और सब ताकतवर हो, निर्णय न हो पाए, तब यूआर में NFS होता है। वरना NFS का टूल केवल और केवल एससी एसटी ओबीसी पदों पर हकमारी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह कड़वी सच्चाई है। मैं आंकड़े आपको दिखाऊंगा और ऐसे अनगिनत आंकड़े आप भी जुटाइएगा, क्योंकि इंटरव्यू बोर्ड में बैठे लोग मसीहा बन के बैठते हैं कि लक्ष्मण यादव तुम आरएसएस के खिलाफ बोलते हो, संविधान की बात करते हो, तुम्हें परमानेंट कैसे होने देंगे। तो सात लोग जो मेरे साथ मेरे विभाग में थे, छह परमानेंट हो गए, एक अकेला लक्ष्मण यादव नौकरी से बाहर है। क्यों? किसी ने कुछ कहा नहीं, क्योंकि इंटरव्यू बोर्ड में बैठे लोगों को पता है कि वो कैसे निर्णय लेते हैं।
इसलिए NFS शुद्ध रूप से एक बेईमानी और भ्रष्टाचार का टूल है। अब फिर से आंकड़े ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस मामले को हम जैसे लोगों ने राष्ट्रव्यापी मुद्दा बना दिया और पहली बार NFS की आवाज पूरे देश में सुनाई थी। NFS स्कैम ट्विटर पर ट्रेंड करता रहा, जातिवाद की परतें खुलती चली गईं। बिहार लोक सेवा आयोग, और बिहार लोक सेवा आयोग कहता है साक्षात्कार में शामिल उक्त तेरह उम्मीदवारों के एकेडमिक अंक और साक्षात प्राप्त अंकों के आधार पर मेधा क्रमानुसार एवं आरक्षण कोटिवार सफल पांच उम्मीदवारों, अनुसूचित जाति के एक पद और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के एक पद, कुल दो पदों के विरुद्ध सुयोग्य उम्मीदवार उपलब्ध नहीं रहने के कारण परीक्षा फल निम्न प्रकार प्रकाशित किया जाता है। अगली सूची गौर से देखिए। Lady Shri Ram college for women, result notification regarding the selected candidate for the post of assistant professor in the department of Hindi. It is hereby notified that no candidate in other backward classes OBC category was selected by the selection committee. UREWS सब पर सिलेक्शन हो गया। लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश प्रयागराज, 2 जुलाई 2024। इसके तीसरे बिंदु को गौर से देखिए। 411 पदों में बासठ अनारक्षित रिक्तियों के सापेक्ष उपलब्ध कुल इक्यावन अभ्यर्थियों का चयन किया गया। अभ्यर्थी उपलब्ध न होने के कारण अनारक्षित श्रेणी के अवशेष 11 पद, अन्य पिछड़ा वर्ग के एक सौ अड़सठ पद, अनुसूचित जाति के 130 पद, अनुसूचित जनजाति के 11 पद और तथा बाकी रिजर्वेशन को आगे के लिए संस्तुत कर दिया गया है। क्षैतिज आरक्षण के अंतर्गत महिलाओं के लिए इक्यासी पदों में से आठ पदों पर यथास्थान चयन है। क्षैतिज आरक्षण के अंतर्गत शेष आरक्षित रिक्तियों के सापेक्ष अभ्यर्थी उपलब्ध न होने के कारण चयन नहीं किया गया है, जिसके संबंध में संगत शासनादेशानुसार अग्रतर कार्रवाई की जाएगी। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान, गौर से देखते चले जाइए, यूआर के अभ्यर्थी सेलेक्ट हुए हैं, ओबीसी एससी सब NFS होते चले गए। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय प्रयागराज, आरक्षित प्रोफेसर की एक सीट को 20 दिन के भीतर दो बार NFS किया गया। पहली बार अस्थायी सीट NFS की गई तो दूसरी बार अस्थायी। इस विश्वविद्यालय के कुलपति और चेयरमैन दोनों उत्तर प्रदेश सरकार के बहुत करीबी हैं। फहरिस्त इतनी लंबी है NFS की कि दास्तान पूरी न हो सके, लेकिन यह बात तय है कि NFS का टूल इस देश में एससी, एसटी, ओबीसी के प्रतिनिधित्व और हिस्सेदारी की हकमारी के लिए लाया गया था।
और प्रतिनिधित्व का सवाल जब आता है तो यह आंकड़ा चीख चीख कर बताता है कि आज़ादी के अमृत काल में भी इस देश के विश्वविद्यालयों और सरकारी नौकरियों और बड़े-बड़े अकादमिक संस्थानों के भीतर की स्थितियां क्या हैं। अगर विश्वविद्यालय की बात करें तो यह आंकड़ा पुराना है, मगर सच्चाई कड़वी और ताजी है कि केवल चार परसेंट प्रोफेसर 45 केंद्रीय विश्वविद्यालयों में ओबीसी के हैं। मैंने 2019 में जब आरटीआई लगाई थी तो शून्य प्रोफेसर थे, 2021 में 9 प्रोफेसर हुए, 2023 में 44-45 प्रोफेसर हैं ओबीसी के। क्या फर्क पड़ता है, प्रधानमंत्री तो ओबीसी के हैं। IIT, Indian Institute of Kanpur, 14 विभाग ऐसे हैं जिसमें शेड्यूल ट्राइब की एक भी फैकल्टी नहीं है। 8 विभागों में शेड्यूल कास्ट के और 3 विभागों में ओबीसी की एक भी फैकल्टी नहीं है। आईआईटी दिल्ली के 25 विभागों में एसटी का एक भी विद्यार्थी का एडमिशन नहीं हुआ, 10 विभागों में शेड्यूल कास्ट का एक भी एडमिशन नहीं हुआ और 6 विभागों में ओबीसी कैंडिडेट का एक भी एडमिशन नहीं हुआ। आईआईटी खड़गपुर के 43 विभागों में एक भी आदिवासी प्रोफेसर यानी शेड्यूल ट्राइब नहीं है। 32 विभागों में से एक भी दलित यानी शेड्यूल कास्ट फैकल्टी नहीं है। 23 विभाग ऐसे हैं जिसमें एक भी ओबीसी फैकल्टी नहीं है। गुरु घासीदास बिलासपुर विश्वविद्यालय, इस विश्वविद्यालय ने जब 27 सितंबर 2023 को एक नोटिफिकेशन जारी किया तो इस जारी नोटिफिकेशन में उसने ये बताया कि प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर में जितने भी पद ओबीसी एससी के हैं, अधिकांश पदों को not found suitable कर दिया गया है। आईआईटीज के इन आंकड़ों को गौर से देखिए और सबसे नीचे परसेंटेज पर आइए। देश भर के सबसे प्रतिष्ठित इंस्टीट्यूट आईआईटीज में आज भी प्रतिनिधित्व शून्य दशमलव छह फीसदी आदिवासियों का है, तीन दशमलव एक फीसदी दलित समाज का है और आठ दशमलव एक फीसदी ओबीसी का है, अट्ठासी दशमलव तीन फीसदी सवर्णों का है। एक बात ठहर कर फिर से बार-बार कहना चाहता हूं, किसी का प्रतिनिधित्व ज्यादा है तो हमें उससे दिक्कत नहीं है कि हम सवर्णों के खिलाफ हैं, हम इस व्यवस्था के खिलाफ हैं जिसमें पचासी नब्बे फीसदी आबादी को प्रतिनिधित्व 10 से 12 फीसदी है और 10 से 12 फीसदी जनसंख्या वाली आबादी को प्रतिनिधित्व 88 से 90 फीसदी है। हम इस व्यवस्था से सवाल करते हैं क्योंकि ये देश विरोधी व्यवस्था है, मानवता विरोधी व्यवस्था है, जो मनुष्य को उसकी काबिलियत से नहीं उसकी जाति से देखती है। अन्यथा ये आंकड़े ले आने की साजिश न करती। पहले तो आप विश्वविद्यालयों में कई वर्षों तक आरक्षित पदों पर नियुक्तियां नहीं करते और तीन से ज्यादा साल से खाली रह जाएं तो उन्हें अनरिजर्व से भर देते हैं। आज भी दिल्ली विश्वविद्यालय के 90 से बानवे कॉलेज हैं, एक भी दलित, एक भी ओबीसी, एक भी माइनॉरिटी, एक भी मुस्लिम, एक भी आदिवासी प्रिंसिपल नहीं है। और अमृतकाल का भारत चल रहा है। कुलपति कहां से बनाए जा रहे हैं? प्रोफेसर कहां से बनाए जा रहे हैं? संविधान से, मेरिट से। मेरिट से होता तो एक ही घर के 20-20, 22-22 लोग, चाचा चाची, साली साला, पत्नी बीबी, बच्चे, सब नौकरी। नीट वाले का एक आंकड़ा आया है ना कि जितने बड़े पदों पर लोग हैं सबके बेटा बेटी दामाद ये वो सब रिश्तेदार नौकरी में, सारी काबिलियत एक ही परिवार में, सारी काबिलियत एक ही जाति में। इसका मतलब ये देश विरोधी चीजें हैं जो आरक्षण से खेल हो रहा है। मगर अफसोस कि इस देश के OBC SC ST इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं उतना जितना उन्हें समझ जाना चाहिए था। उनके बच्चों का भविष्य बर्बाद हो चुका है, मगर उन्हें अपने बच्चों के भविष्य की चिंता नहीं है। जो पढ़े लिखे एससी एसटी ओबीसी हैं, जिन्हें नौकरी मिल गई, जो शिक्षित हैं, जागरूक हैं, वो आपस में उतना नहीं लड़ते जितना लड़ना चाहिए। चेतना आई है, सोशल मीडिया से लेकर के अब हर जगह बोलने वाले लोग आ गए हैं, मगर उतने नहीं है जितना इन्हें हो जाना चाहिए था। इन अकादमिक संस्थाओं के भीतर अधिकांशतः ये सारे S C S T OBC professor चुप रहते हैं ताकि उन्हें नौकरी में दिक्कत ना आए, प्रमोशन और पद मिलने में दिक्कत ना आए। थोड़े से जुनूनी लोग लड़ते हैं जिसका फायदा पूरा समाज उठाता है, लेकिन जब उसका नुकसान होता है तो बाद में कोई देखने नहीं आता। मगर हक और सच की लड़ाई लड़ने का अपना एक सुकून होता है। ऐसे ही हम इस तरह की बातें आपसे साझा करते रहेंगे। करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, रस्सी आवत जात ते सल पर परत निशान। और हाँ, भूले तो नहीं है ना, एक वीडियो बनाऊंगा कि मेरिट के नाम पर आरक्षण का विरोध करने वाले ईडब्ल्यूएस में जो कि केवल सवर्ण जातियों को रिजर्वेशन मिलता है, कभी नहीं बोले कि OBC SC ST से कम मेरिट पर ईडब्ल्यूएस में एडमिशन और नौकरी मिल रही है। इंतजार करिए, थोड़ा रिसर्च और कर लेता हूं, फिर फिर मेरिट के पोल खोलूंगा। अभी NFS के स्कैम को समझिए और जहां भी NFS हो उसका विरोध कीजिए। वो आपका हक मार रहे हैं, वो आपके बच्चों का हक मार रहे हैं, क्योंकि आरक्षण इसलिए नहीं है कि एकलव्य कमजोर है, आरक्षण इसलिए है क्योंकि द्रोणाचारी भेदभावकारी है, अमानवीय है, दुष्ट है। शुक्रिया।